आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
कोविड 19 की दूसरी लहर के बीच कई लोग म्यूकोरमाइकोसिस नाम के फंगल इन्फेक्शन की चपेट में आ रहे हैं। ये दुर्लभ फंगस इन्फेक्शन है जो किसी व्यक्ति की प्रतिरोधक क्षमता कम होने पर होता है।
कोविड 19 की दूसरी लहर के बीच कई लोग म्यूकोरमाइकोसिस नाम के फंगल इन्फेक्शन की चपेट में आ रहे हैं। ये दुर्लभ फंगस इन्फेक्शन है जो किसी व्यक्ति की प्रतिरोधक क्षमता कम होने पर होता है। कोविड 19 और डायबिटीज के मरीजों के लिए ये इन्फेक्शन और ज्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। इस संक्रमण को ब्लैक फंगस के नाम से भी जाना जाता है। Indian Council of Medical Research द्वारा जारी एडवाइजरी के अनुसार म्यूकोरमाइकोसिस फंगल इन्फेक्शन है जो शरीर में बहुत तेजी से फैलता है। म्यूकोरमाइकोसिस इन्फेक्शन नाक, आंख, दिमाग, फेफड़े या फिर स्किन पर भी हो सकता है। इस बीमारी में कई लोगों की आंखों की रोशनी तक चली जाती है, वहीं कुछ मरीजों के जबड़े और नाक की हड्डी गल जाती है। सरोजनी नायडू मेडिकल कॉलेज के सर्जरी विभाग के professor doctor Prashant Gupta, doctor TP Singh, professor medicine विभाग डॉक्टर अखिल प्रताप सिंह, सहायक आचार्य नाक कान गला रोग विभाग एवं डॉक्टर ब्रिजेश शर्मा सहायक आचार्य ने बताया, म्यूकोरमाइकोसिस आमतौर पर उन लोगों को तेजी से अपना शिकार बनाता है जिन लोगों में रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत कम होती है। कोरोना के दौरान या फिर कोरोना से ठीक हो चुके मरीजों का इम्यून सिस्टम बहुत कमजोर होता है, इसलिए ये आसानी से इसकी चपेट में आ जाते हैं। खास तौर से कोरोना के जिन मरीजों को डायबिटीज है, उनका शुगर लेवल बढ़ जाने पर उनमें म्यूकोरमाइकोसिस खतरनाक रूप ले सकता है। ये संक्रमण सांस द्वारा नाक के जरिए व्यक्ति के अंदर चला जाता है। जिन लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है, उनको ये जकड़ लेता है। इसके लक्षण इस प्रकार है। नाक में दर्द हो, खून आए या नाक बंद हो जाए, नाक में सूजन आ जाए, दांत या जबड़ों में दर्द हो या गिरने लगे, आंखों के सामने धुंधलापन आए या दर्द हो, बुखार हो, सीने में दर्द, बुखार, सिर दर्द, खांसी, सांस लेने में दिक्कत, खून की उल्टियां होना और कभी-कभी इसके चलते दिमाग पर भी असर होता है। किन रोगियों में ये ज्यादा पाया जाता है? जिनका शुगर लेवल हमेशा ज्यादा रहता है, जिन रोगियों ने कोविड के दौरान स्टेरॉइड लिया हो, काफी देर आईसीयू में रहे रोगी, ट्रांसप्लांट या कैंसर के रोगी। लेकिन इससे कैसे बचें? किसी निर्माणाधीन इलाके में जाने पर मास्क पहने, बगीचे में जाएं तो फुल आस्तीन शर्ट, पैंट व ग्लव्स पहने, ब्लड ग्लूकोज स्तर को जांचते रहें और इसे नियंत्रित रखें। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि हल्के लक्षण दिखने पर जल्द से जल्द डॉक्टर से संपर्क करें। कोविड के रोगियों में अगर बार-बार नाक बंद होती है या नाक से पानी निकलता है, गालों पर काले या लाल चकत्ते दिखने लगे, चेहरे की एक तरफ सूजन हो या सुन्न पड़ जाए, दांत और जबड़ों में दर्द कम दिखाई दे या सांस लेने में तकलीफ हो तो ये ब्लैक फंगस हो सकता है। सी न्यूज़ के लिए लक्ष्मीराज सिंह की रिपोर्ट।